इस वीडियो में दोस्तों हम लोग बात करेंगे बरबाडोस टी टेन के दोस्तों आज के मैच नंबर टू के बारे में। बरबाडोस टी टेन का दोस्तों आज का मैच नंबर टू आपका VOY और दोस्तों SET team के बीच खेला जाएगा, ठीक ना दोस्तों। अब बात कर लेते हैं ये जो मैच है जो 12 बजे से रात को खेला जाएगा, इस मैच में दोस्तों हम लोग अपना स्मॉल लीग का क्या टीम रखेंगे, ग्रैंड लीग में दोस्तों किस प्लेयर पे हम लोग रिस्क ले सकते हैं, फाइनल इलेवन प्लेयर दोस्तों किसको चूज करना है, इस मैच का दोस्तों ट्रम्प कार्ड प्लेयर कौन हो सकता है, टोटल इन्फॉर्मेशन दोस्तों आपको मैं इस वीडियो में देने वाला हूं, जो आपको मेरा वीडियो समझने में भी हेल्प करेगा और साथ ही साथ अपना बेस्ट इलेवन चूज करने में भी आपको हेल्प करेगा, ठीक ना। तो बिना किसी देरी के दोस्तों वीडियो हम लोग स्टार्ट करते हैं विकेट कीपिंग सेक्शन से। विकेट कीपिंग सेक्शन में आइएगा, यहाँ पे ना सिंपल आंख बंद करना है दोस्तों, नहीं आंख बंद करोगे तो मे बी ना दिखे। सिंपली आपको क्या करना है ना दोस्तों, डी रिचर्डसन को सभी टीम में जितना भी टीम बना रहे हो, एक बनाओ या दोस्तों हंड्रेड बनाओ, सभी टीम में आप इनको ले लो। अदर ऑप्शन के बारे में नहीं सोचना है, टाइम ही वहाँ पे बर्बाद नहीं करना है। क्लियर दोस्तों। चलिए अब आ जाइए बैटिंग सेक्शन। तो बैटिंग सेक्शन में आइएगा तो यहाँ पे आपको क्या करना है, आर उबले जो सबसे इंपॉर्टेंट पिक है, आपको दो ओवर का बॉलिंग भी कर लेंगे और टॉप ऑर्डर में दोस्तों बैटिंग भी करने आ जाते हैं, तो इनके साथ आपको रिस्क नहीं लेना है, सेफ चले जाना है, टीम में रख लेना है। अब नीचे दोस्तों ये जो ए स्प्रिंगर और के विक्रम है ना, ये दोनों दोस्तों अपने टीम के लिए टॉप ऑर्डर में बैटिंग करते हैं। ए स्प्रिंगर कंफर्म आपको ओपन बैटिंग करने आएंगे और के विकिंस दोस्तों आपको फर्स्ट राउंड बैटिंग करने आएंगे इस मैच में। दोनों का परफॉर्मेंस एवरेज रहा है, किसी ने भी दोस्तों ऐसा नहीं कि बेस्ट परफॉर्मेंस किया है। मैं दोनों को स्मॉल लीग में रख जरूर रहा हूँ, लेकिन आप ध्यान रखना ग्रैंड लीग में ना आप दोनों में से एटलीस्ट एक प्लेयर को रोटेट करना और एक प्लेयर को ड्रॉप करके किसी बॉलर पे रिस्क लेने ला, जो मैं आगे आपको बॉलिंग सेक्शन से बताऊंगा, ठीक ना। स्मॉल लीग में मैं अभी दोनों को रख लिया हूं, लेकिन आप रिस्क ले सकते हो। क्यों रिस्क ले सकते हो? क्योंकि ये दोनों बॉलिंग नहीं करेगा, टॉप ऑर्डर में बैटिंग करता है, कंसिस्टेंट नहीं है। यदि दोस्तों कम स्कोर करके आउट हो जाता है तो आपका जो रोटेशन है इनके साथ किसी बॉलर का, वो आपके लिए गेम चेंजर बन सकता है ग्रैंड लीग में। स्मॉल लीग में मैंने अभी तीनों को ट्राई कर लिया है, ओके। नीचे से ए ब्रैथवेट को मैं उतना आपको प्रेफरेंस नहीं दूंगा। एम वेलकम टॉप ऑर्डर में बैटिंग जरूर करता है, ओपन बैटिंग करने आता है, लेकिन कुछ खास परफॉर्मेंस रहा नहीं है, तो इनको आपको ट्राई करना नहीं है। अब आ जाइए ऑलराउंडर सेक्शन। तो एस मार्शल मस्ट पिक है, दो ओवर बॉलिंग करेगा, विकेट टेकर बॉलर है, किसी भी मैच में इन्होंने निराश नहीं किया है कि इनको विकेट ना मिला हो, सभी मैच में रेगुलर विकेट लिए हैं। डी स्मिथ सबसे इंपॉर्टेंट प्लेयर है दोस्तों VOY के, इंटरनेशनल लेवल का एक्सपीरियंस है, आईपीएल भी खेल चुके हैं दोस्तों चेन्नई सुपर किंग के लिए, साथ ही साथ सीपीएल भी अभी भी खेलते हैं, तो एक्सपीरियंस काफ़ी सॉलिड है। दो ओवर बॉलिंग भी कर रहे हैं इस टूर्नामेंट में, बैटिंग बस थोड़ा नीचे करने आ रहे हैं चार नंबर पे, बट इंपॉर्टेंट रहेंगे, ड्रॉप नहीं करना है।
फिर नीचे दोस्तों आपको के एल का ऑप्शन मिलेगा। के एल दोस्तों आपको फर्स्ट राउंड बैटिंग करने आएगा इस मैच में, अच्छा प्लेयर है। ऐसे रिसेंट मैचों में इन्होंने बॉलिंग करना छोड़ दिया है, बॉलिंग दोस्तों नहीं कर रहे हैं, ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। बट क्योंकि फर्स्ट राउंड बैटिंग कर रहे हैं, अच्छा स्कोर भी कर रहे हैं, इंपॉर्टेंट रहेंगे। के सॉलिड ओपन बैटिंग करने आएंगे। लास्ट मैच के बहुत बड़े दोस्तों गेम चेंजर पिक थे हम लोग के लिए, और गेम चेंजर क्या दोस्तों, हम लोगों ने तो इनको वाइस कैप्टन ही बना दिया था। भाई ओपन बैटिंग करने भी आए और बैटिंग से थर्टी प्लस स्कोर करके भी गए। फिर नीचे का जे लिलिन बहुत खास परफॉर्मेंस रहा नहीं है दोस्तों, मैं आपको रिकमेंड नहीं करूंगा। ओके, जे जॉन्स ज़्यादा मैचेस नहीं खेले हैं दोस्तों, आप देखोगे तो इस टूर्नामेंट में अभी तक इन्होंने पाँच मैच खेले हैं, लेकिन पाँच मैच दोस्तों नाम के लिए खेले हैं। आप देखो ना, बॉलिंग कहाँ मिला है, किसी भी मैच में नहीं मिला है, तो यहाँ भी दोस्तों अपना टाइम खोटी नहीं करना है। ओके, अब आ जाइए इधर बॉलिंग सेक्शन। तो बॉलिंग सेक्शन से सबसे इंपॉर्टेंट पिक को आप सबसे पहले ले लो, डीजीपीआर, ठीक ना। ये क्यों इंपॉर्टेंट है? Because आपको फर्स्ट राउंड बैटिंग भी करेंगे, दो ओवर का बॉलिंग भी करेंगे, ऑलराउंडर प्लेयर है, बॉलिंग बैटिंग दोनों से परफॉर्म कर रहे हैं, तो मस्ट पिक है आपके लिए। अब बचा दोस्तों दो ऑप्शन में दोस्तों, अभी के लिए मैं इधर से कमबैक और दोस्तों जेड क्लार्क को ले रहा हूँ, ठीक ना। लेकिन आप क्या कर सकते हो, जेड क्लार्क को तो ले लो क्योंकि ये डेथ में बॉलिंग करता है, विकेट टेकर बॉलर है। लेकिन आप इस प्लेयर की जगह आप एक प्लेयर को रोटेट कर सकते हो, इनके जगह नीचे से ना सी होल्डर का एक नाम ध्यान रखना। सिलेक्शन बहुत ज़्यादा ही कम है, सिर्फ उन्नीस परसेंट सिलेक्शन है। लास्ट मैच में दो ओवर बॉलिंग करके दो विकेट लिए हैं, ठीक ना। रेगुलर ये बॉलिंग की है, विकेट नहीं मिल रहा था, लेकिन लास्ट मैच में विकेट भी मिल गया। लाइन लेंथ इनका बहुत ही सुपर्ब रहता है, तो ये रोटेशन यदि आप करना चाहो तो इस मैच में कर सकते हो, नहीं तो थोड़ा सेफ जाना चाहो तो आप क्या कर सकते हो, ए स्प्रिंगर और के विकेम, ये दोनों में से जब आप किसी एक प्लेयर को टीम में नहीं ना रख रहे हो तो फिर आप इनके जगह इनको आप ट्राई कर सकते हो। ओके, ए स्क्लेंडर रिसेंट मैचों में बॉलिंग इनको काफ़ी कम दिया जा रहा है और दिया भी जा रहा है तो भाई माइनस में पॉइंट दे रहे हैं, तो मैं इस बॉलिंग में अभी इनको ट्राई नहीं कर रहा हूँ। सिलेक्शन काफ़ी ज़्यादा हाई है, सेफ जाना चाहो दोस्तों आप कर सकते हो, बट मैं क्यों नहीं रख रहा हूँ वो मैंने बता दिया, क्योंकि रिसेंट मैचों में आप खुद देखो ना, आप देखो खुद देखो लास्ट तीन मैचों में इन्होंने क्या किया है दोस्तों। एक तो दो मैच में बॉलिंग से मिला चांस नहीं, एक मैच में मिला भी तो माइनस में पॉइंट दिए, तो बस यही रीजन है कि मैं अभी इनको नहीं ले रहा हूँ। डी करेंसी लास्ट मैच में एक विकेट लिए थे, बट स्टिल दोस्तों कंसिस्टेंट बॉलर नहीं है, भरोसा करना बेकार रहेगा, ठीक ना। आपको भरोसा ही करना हो तो आप सी होल्डर पे कर सकते हो उन्नीस परसेंट सिलेक्शन में। अब बात कर ले इस मैच के रिगार्डिंग दोस्तों कैप्टन बीसी ऑप्शन। तो कैप्टन के लिए दोस्तों देखो डी स्मिथ के साथ मैं जा रहा हूँ, वाइस कैप्टन के लिए एस मार्शल के साथ भी आप जा सकते हो। और ऑप्शन देखें तो इधर से के एन ले और के साउलेट भी एक शानदार ऑप्शन है, ठीक ना।
ऑलराउंडर सेक्शन में जितने भी ऑप्शन है ना, ये चारों दोस्तों इस मैच के लिए बेस्ट ऑप्शन है आपके लिए कैप्टन और दोस्तों वाइस कैप्टन के लिए। स्मॉल लीग में D Smith captain, vice captain में अभी के लिए इधर से केएल को ट्राई किया हूँ। और आप लोग भी इस टीम का स्क्रीनशॉट ले लीजिए, कॉन्टेस्ट ज्वाइन करके रखिए दोस्तों। सेम टीम से कोई प्लेयर नहीं खेलता है या कोई भी चेंजेस करना होगा तो मैं अपना फाइनल टीम आपको फिर से टेलीग्राम पे भी अपडेट कर दूंगा, आप वहां से भी दोस्तों फाइनल टीम ले सकते हैं। ओके, फाइनल टीम के लिए एक और चीज़ ध्यान रखना है, टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना है और टेलीग्राम का लिंक आपको नीचे ही डिस्क्रिप्शन सेक्शन में भी मिल जाएगा। साथ ही साथ दोस्तों कमेंट सेक्शन में भी फर्स्ट कमेंट पिन किया हुआ मिल जाएगा। जाइए दोस्तों टेलीग्राम के साथ जुड़ जाइए। और साथ ही साथ दोस्तों यदि अभी तक आपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो दोस्तों यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। और सब्सक्राइब करने के बाद दोस्तों सबसे इम्पोर्टेंट कोशिश कीजिएगा नोटिफिकेशन का घंटी बजा दे, जिससे दोस्तों आने वाले वीडियो का आपको इजीली नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। ठीक ना दोस्तों, फिर मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद दोस्तों, take care and bye bye.